हम सीख रहे हैं reading comprehension का तरीका और इसे सीखने के लिए हमने सैंपल चुना है the saviour of Mankind, जिसे हमने पिछली वीडियोस में इसके पहले तीन जुमलों तक मुकम्मल कर लिया है। अब हम मिलकर पढ़ेंगे इसका अगला जुमला और फिर इससे मुतालिक एक सवाल को तश्कील देंगे। तो चलिए मिलकर पढ़ना शुरू करते हैं। The Arabs possessed a remarkable memory and were an eloquent people. Eloquent से मुराद है ऐसे लोग जो कि अपनी ज़बान पर बड़ी महारत हासिल रखते हों, यानी ख़ासी फ़साहत और बलागत के मालिक हों, यानी उन्हें अपनी ज़बान में बहुत से मुश्किल अल्फाज वगैरह से वाकफ़ियत हासिल हो और वो बड़ी रवानी के साथ न सिर्फ उसमें गुफ्तगू वगैरह कर सकें बल्कि उसमें शेर व शायरी वगैरह भी तश्कील दे सकें और तवील नज़्मों वगैरह को आसानी से याद कर सकें। तो ये तमाम खसूसियात किन लोगों में मौजूद थीं? ये मौजूद थीं अरब्स के अंदर, यानी अरब के जो बाशिंदे थे। पोजेस्ड मीन्स उनको हासिल थी या उनके अंदर मौजूद थी। रिमार्केबल यानी शानदार, क्या थी उनकी मेमोरी यानी याददाश्त, और वो बहुत एलोक्वेंट थे, जैसे कि मैंने पहले भी एक्सप्लेन किया कि उन्हें अपनी ज़बान पर खूब दस्तरस हासिल थी या वो बहुत माहिर थे अपनी ज़बान के। जैसा कि इस जुमले में बयान है कि अरब के लोग ज़बरदस्त याददाश्त और फ़साहत और बलागत के मालिक थे। अरबी गज़ब की मेमोरी यानी याददाश्त रखते थे और फ़साहत और बलागत वाले लोग थे, यानी ये मज़ीद ब्रैकेट में इसकी एक्सप्लेनेशन लिखी हुई है। तो अब आपके जहन में इससे मुतालिक क्या सवाल आ रहा है? जी हाँ, यकीनन इसको पढ़ने के बाद यही सवाल जहन में आता है या फिर इससे यही पता चलता है कि इसमें क्या पूछने बताने की कोशिश की गई है कि अरब के जो लोग हैं वो किस किस्म के थे। What type of people were the Arabs? और यकीनन इसका जवाब है the Arabs possessed a remarkable memory and were an eloquent people. और यहाँ ये बात भी जहन में रखना बहुत ज़रूरी है कि ये किस ज़माने के अरब के लोगों की बात हो रही है। ये वो ज़माना है जब रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की पैदाइश पैदाइश हुई। तो इस पर एक सवाल ये भी बन सकता है कि what was the state of the Arabs when the Prophet was born? जैसा कि यहाँ मैंने लिख दिया है what was the state of the Arabs when the Prophet was born. और अब अगर ये सवाल जो है वो सिर्फ एक एक नंबर के हों तो बड़ी आसानी से उसका यही जवाब बन सकता है कि the Arabs possessed remarkable memory and were an eloquent people, या फिर इस तरह से भी कहा जा सकता है कि at the time of the Prophet या फिर when the Prophet was born the Arabs possessed a remarkable memory and were eloquent people. अब आगे पढ़ते हैं। Their eloquence and memory found expression in their poetry.
यानी उनकी फ़साहत और बलागत और यादाश्त का इजहार उनकी शायरी में मिलता है। यानी उनकी जो लिखी हुई शायरी है वो वही इस बात का सबूत है कि वो उनकी जो यादाश्त है वो किस कदर तेज़ थी और वो किस कदर फ़साहत और बलागत यानी महारत रखते थे अपनी ज़बान में। तो अब इस बात से क्या सवाल आपके जहन में आता है? यकीनन इससे ये सवाल जहन में आता है कि अरब के लोग अपनी एलोक्वेंस और मेमोरी का किस तरह से इजहार करते थे या उसको किस तरह से एक्सप्रेस करते थे। तो ये सवाल हो जाएगा, how did the Arabs expressed their eloquence and memory. और इसका जवाब क्या होगा? या तो आप इस जुमले को इसी तरह से लिख सकते हैं, their eloquence and memory found expression in their poetry, या फिर आप मज़ीद इसे अपने अल्फाज में यूं भी तरतीब दे सकते हैं, जिसके लिए आपको सवाल से भी मदद मिल सकती है, Arabs expressed their eloquence and memory through their poetry. तो यहाँ से देयर पोइट्री इसके आगे लगा दें तो आपका जवाब मुकम्मल हो जाएगा। और यकीनन ये सवाल भी जो है वो ये एक नंबर का हो सकता है। अब आगे पढ़ते हैं। Every year a fair was held for poetical competitions at Ukaz. यानी हर साल उकाज के मुकाम पर शायरी मुकाबला, माफ़ कीजिएगा, शायरी मुकाबला जात का एक मेला लगता था। तो इसके मुतालिक क्या सवाल बनाया जा सकता है? इसके मुतालिक ये सवाल बनाया जा सकता है। तो ये सवाल होगा, for what reason was the fair held at Ukaz each year, यानी किस मकसद के लिए उकाज के मुकाम पर हर साल मेला लगाया जाता था। और यकीनन उसका जवाब होगा, every year a fair was held for poetical competitions at Ukaz, यानी पोइटिकल कॉम्पिटिशन्स के लिए उकाज के मुकाम पर जो है वो हर साल एक मेला मुनक्किद किया जाता था। तो इस किस्म का भी जो सवाल है वो ऑब्जेक्टिव टाइप में आ सकता है। अब आगे पढ़ते हैं। It is narrated that Hammad said to Caliph Walid bin Yazid, I can recite to you for each letter of the alphabet 100 long poems without taking into account short pieces and all of that composed exclusively by poets before the promulgation of Islam. यानी कहा जाता है कि हमाद ने खलीफा वलीद बिन यजीद से कहा, मैं आपको छोटे छोटे टुकड़ों का हिसाब रखे बगैर रखे बगैर हरूफ तहजी के हर हर्फ के हिसाब से एक सौ लंबी नज़में सुना सकता हूँ और ये तमाम नज़में ख़ास तौर पर इस्लाम की तबलीग से पहले के दौर के शोरा की लिखी हुई हैं। तो यानी हमाद जो कि एक अरब बाशिंदा था, उसने किससे बताया? खलीफा वलीद बिन यजीद को ये बात बताई कि वो उन्हें हरूफ तहजी के हर हर्फ से एक सौ लंबी नज़में सुना सकता है, जबकि छोटे छोटे टुकड़ों पर मुश्तमिल नज़में इसके अलावा हैं। और ये तमाम नज़में जो हैं, ये ख़ास तौर पर किस दौर की हैं, जबकि अभी इस्लाम की तबलीग शुरू नहीं हुई थी। तो इससे क्या पता चलता है कि इस्लाम से पहले के दौर के जो अरब थे, वो किस तरह से बहुत एलोक्वेंट थे, यानी फ़साहत और बलागत के मालिक थे, या फिर उन्हें अपनी ज़बान पर बहुत ज़्यादा अबूर हासिल था और उसके अलावा उनकी यादाश्त बहुत ज़्यादा तेज़ थी। तो ये उस बात का एक सबूत है। इससे मिलती जुलती बात हम इससे पहले भी पढ़ चुके हैं, जहाँ पर सिर्फ एक ब्रीफ सा इंट्रोडक्शन दिया गया था, जिसमें कहा गया था कि अरब बाशिंदों की मेमोरी बहुत अच्छी थी और एलोकेंस के मालिक थे, और फिर ये भी कहा गया था कि उनकी एलोकेंस या मेमोरी जो है उसका इजहार वो पोइट्री के ज़रिए करते थे। तो अब यहाँ आप देख सकते हैं कि अगर इससे मुतालिक सिर्फ एक नंबर का जो है सवाल आए या how did the Arabs express the eloquence and memory, तो फिर उसके जवाब में सिर्फ इतना ही लिखना होगा कि the eloquence and memory found expression in the poetry. लेकिन अगर इस पर एक तफसीली सवाल आ जाए या इसी सवाल को अगर वेटेज इसकी बढ़ा दी जाए और ये तीन से चार नंबरों का कर दिया जाए, तो फिर इसमें ये तमाम इंफॉर्मेशन जो अभी हमने पढ़ी है, जो कि इस बात का एक सबूत है कि किस तरह से उन्हें बहुत ज़्यादा महारत हासिल थी अपनी ज़बान पर, तो इस बात को भी, इस हिस्से को भी शामिल किया जाएगा। यानी इस बात का हवाला दिया जाएगा कि किस तरह से यजीद ने खलीफा वलीद, माफ़ कीजिएगा, हम्माद ने खलीफा जो है वलीद बिन यजीद को क्या बताया कि वो किस तरह से कितनी ज़्यादा नज़में वगैरह सुना सकता था, जो कि इस्लाम की तबलीग से पहले के ज़माने की थी। तो इस हिस्से पर भी जो सवाल बनेगा वो तकरीबन यही होगा कि how did the Arabs express their memory and eloquence, give an example. तो अगर इस किस्म का सवाल आ जाए, जो कि यकीनन तीन नंबरों का तो होगा, तो उसके जवाब में आप ये सारी बात लिख सकते हैं। अब हम ज़रा रवानी के साथ अगले हिस्से को मुकम्मल करते हैं। It is no small wonder that Allah Almighty chose the Arabic for his final dispensation and the preservation of his word. यानी ये कोई कम हैरानी वाली बात नहीं है कि अल्लाह ताला ने अपने आखिरी कलाम की तबलीग और हिफाजत के लिए अरबी ज़बान का इंतखाब किया। तो इस हिस्से पर एक शॉर्ट क्वेश्चन तो सिर्फ ये बन सकता है कि अल्लाह ऑलमाइटी ने किस ज़बान का इंतखाब किया अपनी बात की तबलीग और हिफाजत के लिए। तो इसका जवाब बनेगा Allah Almighty chose the Arabic for his final dispensation and the preservation of his word. और यकीनन ये एक मुकम्मल जवाब होगा एक ऐसे सवाल का, ये सवाल जबकि सिर्फ एक नंबर का हो, लेकिन अगर इसकी वेटेज इससे ज़्यादा हो तीन या चार नंबरों की, तो फिर इसमें इससे पिछली बात को भी शामिल किया जाएगा कि किस तरह से अरब जो थे वो अपनी ज़बान पर ख़ासी फ़साहत और बलागत रखते थे, यानी उन्हें अपनी ज़बान पर बहुत ज़्यादा अबूर हासिल था और उनकी यादाश्त भी बहुत ज़्यादा तेज़ थी। और किस तरह से हम इस वाक़ये को भी कोट कर सकते हैं कि जिसमें हमाद ने खलीफा वलीद बिन यज़ीद को तफसील से बताया कि उसे कितनी ज़्यादा नज़में याद हैं जो कि ज़माना तबलीग से, इस्लाम की जो तबलीग है उससे पहले की थी। तो यानी एक ज़्यादा वेटेज वाले सवाल में आपको, सवाल के जवाब के लिए आपको इस हिस्से को भी बीच में शामिल करना होगा। तो ज़्यादा वेटेज वाले सवाल के लिए हमें मज़ीद मालूमात को शामिल करना होगा, जबकि अगर इसकी वेटेज कम हो, जैसे कि इससे पहले भी हमने डिस्कस किया था, तो सिर्फ इतना कहना काफ़ी होगा कि अल्लाह ताला ने अरबी ज़बान को पसंद किया अपने जो है आखिरी कलाम की तबलीग और हिफाजत के लिए। अब आगे पढ़ते हैं। In the fifth and sixth centuries mankind stood on the verge of chaos, यानी पाँचवीं और छठी सदी में इंसानियत इंतशार और तबाही के दहाने पर खड़ी थी, यानी बिल्कुल तबाही होने वाली थी। तो यहाँ पर हमें एक किस्म का कॉन्ट्रास्ट मिलता है, यानी बिल्कुल ही बरक्स मामला नज़र आता है कि एक तरफ तो अरब जो हैं वो अपनी ज़बान में इस कदर महारत हासिल रखते हैं, जबकि दूसरी तरफ पाँचवीं और छठी सदी में बाकी तमाम इंसानियत जो थी वो क्या थी, वो बिल्कुल तबाही के दहाने पर खड़ी थी। तो अब इससे मुतल्लिक क्या सवाल आ, आ सकता है? इसके मुतल्लिक सवाल आ सकता है, What was the state of mankind in the fifth and sixth centuries? तो उसका जवाब ये होगा, in the fifth and sixth centuries mankind stood on the verge of chaos. यकीनन ये एक कम वेटेज वाला सवाल होगा, यानी एक ऑब्जेक्टिव टाइप क्वेश्चन होगा और इसका ये सिंपल सा आंसर होगा। या फिर इससे मुराद ये भी हो सकता है कि अरबों को गो के अपनी ज़बान पर तो ख़ासी महारत हासिल थी, लेकिन इसके अलावा उनका, उनके जो रहन सहन था या दस्तूर ज़िंदगी था वो नहायत इंतशार का शिकार था। जैसा कि हम जानते हैं कि वो बुतों को तो पूजते थे ही, इसके अलावा वो बहुत खुदसर और घमंडी थे और लड़ाकू भी थे। अक्सर छोटी छोटी बातों में पर उनके कबीलों में जंगें वगैरह होती थीं और ग़ुलामों और लौंडियों के साथ भी उनका जो रवैया है वो इतना मुनसिफाना या रहम दिलाना नहीं था और वो ख़वातीन के हकूक़ का भी पूरी तरह से ख़याल नहीं रखते थे। तो आपने देखा है इस वीडियो में किस तरह से जो reading comprehension की स्किल हम सीख रहे हैं, यानी पढ़ने के बाद उससे मुतालिक सवाल बनाना और फिर उनके जवाब वगैरह तलाश करना और वेटेज वगैरह का ध्यान रखना कि किस तरह से हमने इम्तिहान में किस किन किन हिस्सों को जवाबात के अंदर वेटेज के हिसाब से शामिल करना होगा। ये किस कदर आसान और दिलचस्प टेक्निक है और इसके अलावा ये आपके लिए बहुत ज़्यादा मुफीद रहेगी। तो आप इन वीडियोस को बार बार देखकर इनकी मदद से इस टेक्निक को सीखने की कोशिश कीजिए ताकि आप reading comprehension के अमल पर महारत हासिल कर सकें।